हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अमित और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, ये मेरे पास एम आई की Android Tv है जो कि पावर अप नहीं हो रही है, मतलब कि इसमें जो रेड कलर की लाइट जलती है वो नहीं जल रही। ये काफ़ी एंड्रॉयड की अच्छी टीवी देखिए, मैं आपको पावर अप करके ऑन करके बताता हूँ। ऑन करने के बाद भी ये एलईडी टीवी जो है ऑन नहीं हो रही है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, इसमें नॉर्मली जो प्रॉब्लम आती है जो आप घर पर ही बड़े आसानी से ठीक कर सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए, सबसे पहले आपको ये बैक कवर खोल लेना है और ये काफ़ी सेफ है। आप बैक कवर खोलने के लिए इसमें तीन स्क्रू हैं, किसी किसी में चार स्क्रू भी होते हैं, डिपेंड मॉडल। देखिए अभी इसमें ये जो तीन स्क्रू यानी कि प्लस वाले, प्लस बिट वाले स्क्रू ड्राइवर से आप स्क्रू खोल लें। मैं इन तीनों स्क्रू को खोल लेता हूँ। बस इतना ध्यान रखें, जहाँ भी एलईडी को आप उल्टा रखें वहाँ पर किसी तरह से बेड शीट या थर्माकोल या फोम या अपना जो घर के बेडशीट या गद्दे होते हैं उनके ऊपर रखकर खोलें, ताकि डिस्प्ले डैमेज होने के चांसेस ना के बराबर हो जाएं। और टीवी पे कभी भी लोड ना डालें, वरना आपकी डिस्प्ले डैमेज हो सकती है। चलिए इस तरह से ये मैंने खोल लिया है और खोलने के बाद देखिए आपको करना ये है, ये देखिए मैंने इसको खोल लिया, बहुत ईजी है, कुछ नहीं है, आप इसको ढक्कन स्क्रू करके खोल सकते हैं। देखिए इसमें ये हमारा जो पावर अप कैपेसिटर लगे हुए हैं और ये हमारा कंडीशन लगे हुए हैं, इसमें पावर अप नहीं आ रहा है। सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको ये एलवीडीसी यानी कि डिस्प्ले का सर्किट बोर्ड का पावर अप हटा देना है और बाकी सारे के सारे ये जो पॉइंट्स लगे हुए हैं ये आप आराम से पॉइंट दबाकर खींच लें, हल्के से पॉइंट दबाकर खींच लें। अगर आपको समझ में नहीं आए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और चाहें तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज भी कर सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा। इस तरह से नॉर्मली ये पॉइंट निकाल लें और उसको निकालने के बाद ये सारे पॉइंट आराम से निकालें, जल्दी नहीं करें। अगर आपसे नहीं निकलते तो आप तसल्ली से सोच कर सर्च करके निकालें। अगर ये पॉइंट ख़राब हो जाते हैं तो आपकी टीवी का मदरबोर्ड भी ख़राब होने के चांसेस रहेंगे। चलिए मैंने ये बोर्ड अलग निकाल के रख लिया है। बोर्ड अलग निकाल के इसलिए रखा है ताकि डिस्प्ले में किसी भी प्रकार की कोई हानि ना हो, ख़राब ना हो। देखिए इसमें मैं आपको बता दूं इसमें होता क्या है। सबसे पहले हमारा काम जो है, नॉर्मली जो टीवी की अगर पावर अप बंद होती है तो हमारा फर्स्ट काम होता है इस फ्यूज़ को चेक करना। इस ये रेजिस्टेंस फ्यूज़ होता है। देखिए ये ज़ीरो आ रहा है, ये देखिए मैं आपको दोबारा करके दिखाता हूँ। सॉरी ये रेजिस्टेंस पे लगा हुआ है इसलिए ज़ीरो नहीं आ रहा। ये देखिए अभी ये ज़ीरो आ जा गया। अब यहीं पर हमको चेक करना है रखकर, ये देखिए फ्यूज़ का सिंबल आप देख रहे हैं इस तरह से, ये यहाँ पर अगर ये ज़ीरो नहीं दिखा रहा है, ये वाला फ्यूज़, ये वाला फ्यूज़ देखिए, ये ब्लैक कलर का इस टाइप का, ये कैपेसिटर के बगल से होता है, ये ज़ीरो नहीं दिखा रहा है, तो हमें इसे निकाल कर चेंज करना होगा। और ये फ्यूज़ अगर ज़ीरो ज़ीरो नहीं दिखाता है तो इसका मतलब ये फ्यूज़ ख़राब हो गया। ये मार्केट में आपको दस से पाँच रुपये का बड़े आराम से मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप बाईपास करके यानी कि डायरेक्ट तार जोड़ सकते हैं इस डायग्राम के हिसाब से, यहाँ से और इस वाले में डायरेक्ट तार जोड़ दीजिए और सोल्ड कर दीजिए। अगर सोल्डरिंग आयरन आपके पास नहीं है तो आप अनदर ऑप्शन भी अपना सकते हैं, मैं आपको बता दूंगा।
तो चलिए मैंने ये अब रेजिस्टेंस जो है फ्यूज़ रेजिस्टेंस मैंने निकाल लिया है। ये फ्यूज़ रेजिस्टेंस जो आता है हमारा मैक्सिमम पॉइंट सेवन एम्पियर और वन एम्पियर के बीच में आता है। आप वन एम्पियर भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और वन एम्पियर का भी डाल दीजिए, टू एम्पियर भी डाल सकते हैं, किसी डिपेंड करता है मॉडल में, लेकिन नॉर्मली वन एम्पियर तक रहता है। ये फ्यूज़ अब मेरे पास देखिए ये पड़ा हुआ है, इस फ्यूज़ को मैं इंस्टॉल कर दूंगा। वो रेजिस्टेंस फ्यूज़ था और ये मेरा नॉर्मली हीटिंग वाला फ्यूज़ है, तो इससे कोई डिपेंड नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं आनी है। आप इस फ्यूज़ की जगह ये फ्यूज़ भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने इस फ्यूज़ को यहाँ पर सोल्ड कर दिया है, मतलब कि सोल्डिंग आयरन से सोल्डिंग कर दिया है। अब इसके बाद मैं इस टीवी के मदरबोर्ड के और सप्लाई बोर्ड के बॉक्स को प्रॉपर तरीके से कनेक्शन कर लूँगा। कनेक्शन करते हुए ध्यान दें, जिस तरह जहाँ सॉकेट आपने लगाया है वो सॉकेट वहीं पर लगाएं। अगर कहीं भी कहीं गलत लगाया तो आपकी टीवी ख़राब होने के चांसेस हो जाएंगे। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं मदरबोर्ड पर। चलिए इसको मैं ऑन करके देखता हूँ। मैं ये वीडियो मेरी उल्टी हो गई है, सॉरी। देखिए अब इसको मैंने ऑन करके देखा, देखिए इसका पावर अप करके ऑन करके देखा और इसकी लाइट आ गई है। ये देखिए आप पावर अप की लाइट देख सकते हैं, मैं लाइट बंद करता हूँ, ये देखिए इसकी लाइट आ चुकी थी और और कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी सबसे पहले मैं इसको पैकअप कर लूँगा और मैंने इसको पैकअप कर लिया है। पैकअप करने के बाद मैं इसको टीवी को पैक करने के बाद ऑन करता हूँ। चलिए पावर ऑन करता हूँ। देखिए मैं पावर ऑन करके बता देता हूँ। ये देखिए पावर ऑन हो गया है। अब मैं रिमोट से इसकी पावर ऑन कर लेता हूँ। देखिए हमारी टीवी बहुत ही अच्छी तरीके से आ गई है, किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है इस टीवी में। दोस्तों ये बहुत ही ईजी था और आप अगर तसल्ली से और ठंडे दिमाग से काम करते हैं तो आपकी टीवी घर में पाँच से दस रुपये में एलईडी टीवी को आप सही कर सकते हैं। ये एंड्रॉयड एलईडी टीवी है, आप देख सकते हैं एमआई की। और दोबारा से पावर अप करके दिखाता हूँ, ये देखिए, और मैं इसको ऑन करता हूँ। देखिएगा अभी जैसे मैं इसको ऑन करूँगा इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो बार मैंने चेक कर लिया है, ये देखिए ये वहीं पर खुल रहा है, यानी कि मेरी टीवी बिल्कुल परफेक्टली वर्क कर रही है। ये वीडियो आपको अच्छी लगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।